हेलो दोस्तों मैं है और में तौफोन राखिंग नई विडिम आपका स्वागत है दोस्तों मेरे पास आगया है रियल मी का लेटेस्ट स्मार्टफोन जो है रियल मी 5 जिसके साथ है एक यूनिक इन्वाइट चलिए करते हैं इसके अन्वाक्शिंग मैं आपको दिखाता हूं स्मूवन के सारे फीचर्स और एक फूटा सा सर्प्राइज आप लोगों के लिए दोस्तों अगर मैं बात करता हूं सबसे पहले यहां पर इन्वाइट की तो यहां पर क्लियर इन्वाइट है लीप तो देक्वाट कैमरा और यहां पर लिखा हुआ है रियल्मी 5 सीरीज मतलब दो स्मार्टफोन यहां पर रियल्मी लांच कर रहा है और यह है कॉट कैमरा के साथ जिसके लिए हमारे पास यहां पर है कुछ चीज़ें जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर है डिफरेंट कैंड अफ लेंसे लेकिन लेकिन लेट्स टेक लुक अ प्लेंट फिर्टीन मेगा पिक्सल टेक्नीकली यहां पर आपको मिलेंगे पाँच कैमरास फाइव रियल्मी 5 फाइव चैमरास और फाइथाऊजन एमेच बैटरी वेल दाट्स इंट्रेस्टिंग और उसी के साथ-साथ यहां पर आपको मिलता है 6.5 इंचेस का डिस्प्ले प्राइजिंग इंफॉर्मिशन यहां पर आवेलेबल नहीं है क्योंकि यह एक रिव्यू यूनिट है और उसी के साथ-साथ-साथ-साथ-साथ अगरम बात करते हैं कलर की तो यहां पर मेरे पास जो कलर है वह क्रिश्टल ब्लू और एक और कलर भी लॉंच होने वाला जो है क्रिश्टल पर्पल और अब चलिए हम खोलते हैं इस बॉक्स को अगर हम बात करें इंपोर्टन चीजों की दोस्तों तो यहां पर क्लियर मेंशन है मेड इन इंडिया जो भी एक बहुत ही इंपोर्टन चीज है और जैसे हम इस बॉक्स को खोलते हैं यहां पर हमारे सामने ह एक छोटा सा बॉक्स जिसके ओपर लिखा हुआ है हे वेलकम दो रियलमी फैमिली अब चलिए इस बॉक्स को हम लोग खोलते हैं और यहां पर आपको मिल जाता है यह प्लेन टीपी यू केस जो एक काफी इंपॉर्टन चीज है जब भी आप एक नए स्मार्टफोन को खरीदत में और उसी के अलावा यहां पर हमें मिल जाता है यह रियलमी ब्रैंडेट पावर एडप्टर जिसके ओपर पावर आउटपुट है टेन वाट्स का और उसके बाद हम बात करते हैं केबल की तो यहां पर मेरे सामने है यह यूस्बी केबल जो एक माइक्रो यूस्बी केब है और उसी के साथ आपको मिल जाता है यह सिम एजक्टर पिन अब चलिए हम यहां पर इस फोन को खोलते हैं और सेक्यूर्टी व्रैपिंगों जैसे आप निकालते हो यहां पर आपको मिल जाएगा यह डायमंड कट वाला ब्यूरिफुल रियलमी 5 स्मार्टफोन और यहां पर काफी इंट्रेस्टिंग और काफी यूनीक दिखने वाला यह डिजाइन हालां कि यह ग्लॉसे डिजाइन है लेकिन दिखने में काफी स्टाइलिस दिखता है चलिए मैं आपको दिखाता हूं एक कंप्लीट फिजिकल ओर्विव स्मार्टफोन का पिछी की तरफ आपको अब पर फटेप करता हूं और फिर आपको में लेके जाता हूं आगे सेटप के दोरान हमें यहां पर आप्षेन मिल जाता है फेस अनलॉकिंग का जो काफी इजी है और यहां पर मैंने इसका सेटप कर दिया है कंपलीट और फिर मैं आपको दिखाता हूँ इसका एक डेमॉंस्ट्रेशन यहां पर अब हम करते हैं कंपलीट फिंगरप्रिंट स्कै जहां पर आपको मिलता है HD Plus का और यहां पर स्क्रीन रिजविशन है 1600 x 720 और इस फोन के अंदर आपको मिलता है Corning Gorilla Glass 3 Plus का प्रोटेक्शन फोन का वेट है 198 ग्राम सोर यहां पर आपको मिलता है 5000 इमेच का बैटरी फोन के अंदर आपको मिलते हैं 4 camera setup और उसी के साथ-साथ फ्रेंट पर आपको मिलता है 4GB RAM प्लस 64GB storage और 4GB RAM प्लस 128GB storage और यहां पर आप इस storage को expand भी कर सकते हैं 256GB तक यहां पर इस phone के नदर आपको मिलता है dual nano SIM card के slot और एक micro HD card का slot और यह phone आपको offer दिया जाता है color OS 6 के उपर जो run कर रहा है Android P के उपर और यह रहा इस phone का color OS 6 का welcome screen जैसे आप इसको complete करते हो यहां प आपको कुछ suggestions दिये जाएंगे सबसे पहले यहां पर आपको मिलता है smart assistant left side में उसके बाद यहां पर Google का folder कुछ tools के folder जिसके अंदर आपको मिल जाएंगे calculator or roaming जो बहुत ही important useful feature है उसके साथ साथ आपको मिलता है game space compass और recorder application इसके बाद यहां पर काफी सारे applications आपको मिल जाते ह है कि कोई application आपको नहीं चाहिए तो आप इनको uninstall भी कर सकते हैं जो एक अच्छी बात है अब चलिए हम जाते है settings के अंदर और यहां पर देखते हैं कि settings के अंदर हमें क्या information available है इस phone के बारे में यहां पर about phone के अंदर model number है RMX 1911 Android version Android 9 out of the box जो एक अच्छी चीज है obviously और उस इसके साथ यहां पर बात करतें इंटेल स्टोरेज की तो आपको मिलता है 113 GB available out of the box from the total 128 GB इसके बाद अगर हम बात करतें दूसरे चीजों के तो यहां पर Android का security patch है July 5th 2019 का तो यह है इस phone का about information अब सबसे पहले ही मैं यहां पर एक टेस्ट करना चाहता हूं face unlocking or fingerprint unlocking की तो यहां फोन लॉक्ट है और जैसे हमारी तरफ हम लोग देखते हैं face unlock से phone unlock हो गया तो यह काफी फटा फट तरीके से काम करता है अब मैं डेमो देखता हूं fingerprint unlocking का जहां पर विल टेस्ट हाउ कुए किस दफिंगर प्रिंट अनलॉकिंग और यह बहुत ही super force तरीके से unlocking होता है सब अगर हम बात करते हैं इस फोन के कैमरा की दोस्तों तो यहां पर आपको मिलता है four camera setup मतलब four camera setup और यहां पर आपको बहुत ही सारे options मिल जाते हैं सबसे पहला option जो आपको यहां पर ध्यान रखना है वह है ultra macro mode का जहां पर आप बहुत ही detail में macro shots लेख सकते हैं और अपने फोन का फोर सेंटीमेटर तक नजदीक तक लेके जा सकते हैं और आपको detail से macro shots मिल जाएंगे अगे इस वीडियो के अंदर मैं आपको सारे camera samples जिखाते हूं जिसे आपको idea मिल जागे कि यह camera कैसे काम करता है और उसी के साथ साथ यहां पर आपको मिलता है wide-angle camera जो भी एक बहुत ही important feature है और उसके बाद अगर मैं बात करता हूं video की तो दोस्तों यहां पर video के अंदर आपको मिलता है 4K video recording का option well अगर realme 5 launch होता है 10,000 से नीचे then I am clearly impressed macro mode, wide-angle mode, regular mode, portrait mode, bokeh shots plus 4K video recording at a price below 10,000 rupees with the Qualcomm Snapdragon 665 और सबसे important चीज़ जो है battery 5000 mAh की battery और अगेन यह एक power efficient processor है जिसे यह battery और लंबी चलेगी again मेरे opinion जो भी है feedback मैं इसको use करने के बाद अगले दो दिन के अंदर आपको बताऊंगा लेकिन पिछले कुछ दिनों से मैं इसको use ही कर रहा हूं और आपको मैं सारी details बताऊंगा मेरे आने वाले review के अंदर जिसमें आपको सारे pros and cons भी बता दूँगा as of now this is the real me 5 smartphone और अगर मैं बात करता हूं दूसरे चीज़ों के अगर मैं selfies की भी बात करता हूं तो यहां पर video mode में आपको मिलता है full HD तक का video recording option photo mode है और उसी के साथ-साथ यहां पर आपको फ्रेंट में भी portrait option मिल जाता है और उसी के साथ यहां पर आपको face beauty AI features है जिसके बात आप यहां पर skin smoothing कर सकते हैं अगर आप thinner face चाहते हैं लगता है आपको face थोड़ा सा मोटा है तो आप पतला कर दीजिए जनरली लड़कियों को पसंद आएगा smaller face I don't know किसको smaller face चाहिए चिन कम ज्यादा करना है bigger eyes I'm not going to be talking about that because racist हो जाएगा smaller nose touch up मतलब बहुत सारे options है and I think guys like you would be liking the raw look जहां पर आपका beard भी clearly आपको visible हो so that's about the camera guys again यह है कुछ camera samples जिसे आपको idea मिल जागे किस्मार्टफोन का camera कैसा है अब चली मैं अगर बात करता हूँ मेरे personal opinion की realme 5 के बारे में तो यहाँ पर यह काफी impressive product है जो realme ने launch किया है मुझे लगा था कि इस processor के साथ यह smartphone को यह लोग launch करेंगे कुछ 12, 13, 14,000 के price के उपर but then this is a successor to the realme 3 and यहाँ पर 5000 mAh की battery है latest एक unique नया processor जो first time इंडिया में introduced हो रहा है again I also know another brand is launching the same processor लेकिन क्या वो इस price पर launch करेगा वो एक सबसे बड़ा सवाल है आप लोगों के लिए और उसके बाद यहाँ पर आपको मिलता है cod camera setup जो भी काफी interesting camera setup है और 5000 mAh की battery so I want a very good package from realme which is going to be you know hot selling like cakes and I think this could be a very successful product for realme again यह थे मेरे first impressions और एक unboxing realme 5 smartphone के बारे में अगर आप को वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को like कीजिए और इस वीडियो को खतम करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि आप मेंसे कोई एक जीत सकता है यह realme 5 smartphone तो आप लोगों को नीचे comment करके बताना है इस टेप थोड़ा सा अलग steps है आपको मुझे बताने है 5 क्योंकि realme 5 है 5 important features जो भी आपको अच्छे लगे जो भी आपको 5 चीजे मन में जो भी आपको आती है आप नीचे comment करके बता दीजिए वीडियो को like कीजिए वीडियो को share कीजिए और आप मेंसे कोई एक जीत पाएगा एक brand new realme 5 smartphone अगे दरस्री तो आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और subscribe कीजिए हमारे इस चैनल को कुछ ऐसे interesting वीडियो के लिए मैं हूँ Amit और मैं आपको मिलता हूँ हमारे अगली वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई